हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि डीसीपी एंकर कैसे इंस्टॉल होता है और उसके साथ साथ क्या कंपोनेंट यूज़ करते हैं। स्टार्टिंग में तो हम उसकी ड्रिलिंग करते हैं 160 mm पाइप से, और उसके बाद जो आपको पाइप दिख रहा होगा येलो कलर का, उसको ए बी एस पाइप कहते हैं। ए बी एस पाइप में ग्रुप बने होते हैं। जिसके थ्रू सेंसर उस पाइप के अंदर जाता है और आपको किस डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन हो रहा है स्लोप का वो बताता है। जो आपको मोटा मोटा पाइप दिख रहे हैं स्टील के, उस वो सेंसर है। सेंसर के थ्रू केबल गई है। केबल जो है, केबल लास्ट में निकल कर datalogger के साथ कनेक्ट हो जाती है। जो datalogger उसकी रीडिंग को नोट कर कर और उसमें कितना डिफ्लेक्शन हुआ है वो बताता है, जिससे हम पहले ही अवेयर हो जाते हैं कि स्लोप में कुछ मूवमेंट है या नहीं। और लैपटॉप को कनेक्ट करके उसका डाटा लैपटॉप में ले लिया जाता है। datalogger डाटा को स्टोर करता है और लैपटॉप में कनेक्ट कर कर लैपटॉप में उसको डाटा को ले लिया जाता है।